दोस्तो इस जीन्स के वीटिए में देखने वाला है बहुत सारे जीन्स सस्ते से लेकर महांगे तक पूर एक्सप्लॉर करेंगे जाला जीन्स आता है हमारा मीशो के तरफ से लेट्स अन्राप देश्ट यह भाई एक वाइट कलर का जीन्स है और इन स्कैम से दूर रहो जैसे इसके डिजाइनिंग होती है exactly वैसे side side में आपको cut pockets देखने को मिल जाएंगे चूटूस आपको coin pocket देखने को मिलेगा इसका जो fabric है ना वह काफी पदला है यूजवली अगर डिनेम से जीन्स की बात करें ना वह थोड़े से मोटे टाइप के होते हैं लेकिन यह बड़ा ही ना comfortable आपको feel करवाएगा वैसे नीचे की तरफ देखे तो बहुत ज्यादा narrow नहीं है ब्रैंड का नाम है भाई हमजा इवेंट जीन्स अगर यह नहीं रहता ना तो ज्यादा अच्छा रहता है और इस जीन्स को हम सीधा compare कर रहे हैं local market से अगर आप locally भी जीन्स कर दोगे तो local markets में आपको तीन चार सो रुपए में 500 रुपए में जीन्स मिल जाते हैं definitely जाना च अगर इस particular jeans की बात करें obviously आपको black color देखने को मिलता है same यहां पर भी आपको बहुत ही light material देखने को मिलेगा बहुत जादा heavy jeans जैसा आपको फिलनी करवाएगा side side में आपको pockets देखने को मिल जाएंगे चोट वाला pocket भी मिलता है metal का बटन देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको metal का zip मिलता है price wise काफी अच्छी quality ने उने maintained करी है वागी side side में आपको stitching की detailing देखने को मिल जाएगी मेरे वाले jeans में एक धागा खिज गया यहां से एक रिंकल जैसा यहां पर आ गया ऐसे back में आपको two pockets देखने को मिल जाएगा एक normal सा रेक सीन का आपको patch मिलता है जह 300 हो कि में आजकल ठंके T-shirt मिलते हैं और यहां पर 300 में आपको jeans मिल रहा है तो मैं ज्यादा comments नहीं करूंगा इसके फिबरी किया quality पे दो महीने भी खीच गया ना तो समझो बल्ले बल्ले अब हम सीधा jump कर चुके है भाई एक brand in jeans पे just look at the jump मतलब देखनी जाथ ना वो quality फील हो रही है denim वाली लीग आपको tag देखने को मिल जाएगा इस jeans का नाम है रोडियो और प्राइजिंग लिखी ही है तीन हजार तो से 99 कितना पो पेगा ना वो मैं exactly बताता हूँ jeans के अगर look की बात करें ना भाई काफी ज्यादा खुबसूरत है metal का बटन देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको ली की branding मिलीगी हाई quality आपको zip देखने को मिलता है stitches की quality, fabric की quality, हर चीज में आपको वो quality feel होगी side side में वही आपको pockets देखने को मिल जाएगे typical जैसे jeans की designing होती है belt के आपको loops देखने को मिल जाएगे back की तरफ आपको 2 pocket मिलता है Lee का branded patch देखने को मिल जाएगा overall dark blue color का jeans है लेकिन उसमें हलका हलका wash आपको देखने को मिलेगा रफी जादा खूबसूरत लग रहा है jeans proper तरीके सब आई stretch होता है तो comfortable तो बिल्कुल ही बिल्कुल लगने वाला है साथ ही अगर इसके fitting की बात करे regular fitting वाला jeans है रफी जादा comfortable होगा और इस प्रीमियम jeans के लिए आपको 2000 रुपे के आसपास का पे करना है हमने देखो 2000 के से कम में खर रहा था सेल के टाइम में अभी थोड़ी सी pricing बढ़ गई है definitely jeans नहीं बलकि एक investment होगा All right, let's go, हमारा jeans है ना भाई, वो jeans ऐसा jeans है कि उस brand का नाम लो ना तो दिमांग में बस jeans ही आता है brand का नाम है भाई, Levi's लेकिन इसके बात जो हम product खुलने वाले है ना वो इस channel का पहला product होगा इस jeans के brand का नाम है Levi's pricing आपल की चाहज़ा दो से नाम लेतना आपको पहने करना don't worry है बहुत खुबसूरत, बहुत versatile, light blue color का regular fitted jeans है side side में आपको pocket की designing देखने को मिलेगी, छोटा सा pocket देखने को मिलेगा चोड़ कर जाता है जो भी लोग देखेंगे लिवाइस का jeans पहना है वह वाला attachment है इसके साथ आपको Levi's की branding देखने को मिल जाएगी पैच के तुरू की गई है इस jeans का नाम है 513 straight fit के साथ आता है थोड़ा सा comfortable आपको feel करवाएगा fabric amazing तरीके से stretch होता है इसका जो light color है ना वो इसे बहुत जादा versatile बनाता है अगर composition की बात करें जिन लोगों को interest है इस पे यूजवा भाई 87% cotton 12% polyester and 1% ilustine काफी जादा मजबूती से मिलेगी अंदर में बाई कपड़े ओपड़े कभी जो काम है ना धाकर तरीके से किया गया है बाकि पहन के में कैसा लग रहा हूँ इस amazing jeans को और राम से देखे लो definitely मेरे से जादा अच्छे लगो गया और इसकी pricing है और मेरे भी डाल लो भाई 2700 रुपए देखो price ना problem नहीं है problem यह है कि अगर आप ऐसे jeans पहन लोगे ना इस quality के jeans तो इसके बाद अगर आपने कभी सस्ते में जानी की कोशिस की ना आपका पिछवडा सेट ही नहीं होगा वहाँ पर आपका uncomfortable feel होगा इसमें इतना ज्यादा comfort और रिलाक्समेंट होता है और राइट जो जीन्स हमारा वह आता वाई यूनिकलो के तरफ से देखो हमने इसमें ना H&M का भी आइड करना चाहा था जारा का भी आइड करना चाहा था लेकिन अलो ने धुका दे दिया दस दिन से प्रोड़ेट लटका कर रखाया है आई नहीं रहा है यूनिकलो का आपको टैग मिल जाएगा प्राइजिंग यापली की इसदर नौस नब दे अभी एक इसको अगर आप देखोगे ना ध्यान से आरे एक जैसे ही लगते है यही तो सबसे बड़ी प्रोब्लम है इस प्रोब्लम को सॉल्फ देने के लिए हम आपके लिए खतरनार वीडियो लाने वाले है महा कंपैरिजन करेंगे जीन का हर ब्राइंड ऑल्मोस हर बिस नहीं कि अपने आप खुल जाएगा खुलना भी को पड़ेगा पीछे के तरफ आपको दो पॉकेट देखने को मिल जाएंगे यहां पर एक चीज मिसिंग है वो ब्राइंडिंग जो की पीछे होती है पैच वाली इसमें आपको ना थोड़ा सा स्क्राच देखने को मिलेगा जीन्स में क्योंकि इस एक और खुबसूरत सा रगेड लुक देता है वाकि अगर फिटिंग की बात करें यह आपको स्लिम फिट आने वाला है और इस्ट्रेशनेस तो भाई इसमें भर भर के हैं बहुत ज्यादा कंफरडेबल लगेगा विब्रिक इतना जादा अच्छा है कि आपको इन सारी चीज़ों के बारे में सोचने की जुरहतनी वैससे कॉमपोजिशन की बात करें आपको 98% cotton and 2% elastine यूज हुआ है चारो तरफ से बहुत ज्यादा comfortable jeans है लेकिन अगर प्राइसिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको surprise मिलने वाला है सीधा आपको 50% का discount मिल हुआ हुआ है झापको तो